जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Aman PrayasGkGs में। जैस-, जैसा कि दोस्तों आज है 4 दिसंबर और 4 दिसंबर को दोस्तों आपको पहले बता दूं कि किसी भी शिफ्टों का दोस्तों कोई भी एग्जाम आपका नहीं है, ठीक है। तो बहुत से लोगों का मन में सवाल था कि क्या आज एग्जाम है, तो दोस्तों आपका कोई भी एग्जाम नहीं है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों टॉप मोस्ट 25 जीके जीएस के ऐसे क्वेश्चन को देखेंगे जो कि दोस्तों आपके एग्जाम में आने की संभावनाएं हैं और जो क्वेश्चन पूछ दिए गए हैं उसका भी डिटेल एक्सप्लेनेशन देखेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी साथ साथ ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला और इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो है कि आर्टिकल 24 खतरनाक नौकरियों में डैश से कम आयु के बच्चे को रोजगार पर लॉक रोक लगाता है। तो ये दोस्तों आपका क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका 14 वर्ष हो जाएगा। 14 वर्ष दोस्तों आपका इसका राइट आंसर होना है। इसके अलावा मिनिमम एज 14 वर्ष तक के बच्चे को आप ये किसी भी कारखाने में खतरनाक नौकरी में आप नहीं लगा सकते हैं। ये दोस्तों आपका आर्टिकल 24 कहता है, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि बोरेक्स या सोडियम टेट्राबोरेट का रासायनिक सूत्र क्या है। तो दोस्तों बोरेक्स या सोडियम टेट्राबोरेट का रासायनिक सूत्र आपका हो जाएगा N A two B four O seven ten H two O. ये दोस्तों आपका रासायनिक सूत्र हो जाएगा। दो बार इसको आप बोल लीजिए N A two B four O seven ten H two O, तो दोस्तों आपको याद है जो कि हो जाएगा। और दोस्तों आपको अगला प्रश्न बताएं इससे पहले दोस्तों आपको एक बात बता दें कि किसी भी एग्जाम के लिए दोस्तों, अ, किसी भी एग्जाम के लिए दोस्तों आप, आपका जो mock test होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अभी तक आपने एक भी mock test नहीं लगाया है तो कृपया कर जिनका भी अगले आगे आने वाले शिफ्टों में एग्जाम है दोस्तों आप mock test लगा लीजिए। उसी दौरान दोस्तों टेक्स्ट बुक पे आपका एक सेल चल रहा है बचत का चक्र, जो कि दोस्तों आपका 3 से 5 दिसंबर के बीच चल रहा है। ये इसमें दोस्तों आपको सेल में मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में जो तीन सौ निन्यानवे रुपये का पास मिलता है आपका ईयरली का, वो मात्र आपका दो सौ निन्यानवे में मिलेगा। और अगर आप हमारा Coupon Code यूज करते हैं APG, तो ये कोड ये आपका पास है दोस्तों ईयरली का, वो आपका दो सौ उनहत्तर रुपये में ही मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपका लाइफ टाइम का पास लेते हैं तो आपका पाँच सौ निन्यानवे मिलता है, लेकिन आप सेल में लेते हैं तो चार सौ निन्यानवे में, और दस परसेंट का ऑफ चाहते हैं तो आप हमारा जो Coupon Code है वो आपका APG जरूर से जरूर यूज कीजिएगा। इसके साथ ही साथ दोस्तों इसमें सभी एग्जामों का mock test आपको अवेलेबल कराया जाता है, जैसा कि एसएससी जीडी का जो 522 mock test इसमें आपको शामिल किया गया है। इसके बाद सीएचएसएल का 950 mock test इसमें शामिल किया गया है। इसके अलावा दोस्तों इसमें आपका कोई एक एग्जाम का नहीं, इसमें दोस्तों आपका सारे एग्जाम का, चाहे बैंकिंग हो, रेलवे हो, एसएससी हो या आपका अदर पीसीएस एग्जाम हो, सभी एग्जाम का mock test दोस्तों आप दे सकते हैं। Coupon Code APG जरूर यूज कीजिएगा 10% ऑफ के लिए। तो जाइए जल्दी से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर लीजिए और कोड को जरूर यूज कीजिएगा APG, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका कि मैग्नेशिया या क्षीर या मिल्क ऑफ मैग्नेशिया क्या है। तो दोस्तों आपका एंटी एसिड है या अम्लनाशक है। तो milk of magnesia is anti acid, अम्लनाशक दोस्तों इसे कहते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में क्या प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों चार ऑप्शन आपके पास दिया दिया जाएगा कि पिछड़ा वर्ग में आरक्षण के नौकरियों के लिए या राज्यों में राष्ट्रपति शासन के लिए या धार्मिक स्मारकों की सुरक्षा के लिए या जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा देने के लिए। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका option number B, option number two, राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए दोस्तों आपका आर्टिकल तीन सौ छप्पन का जो प्रावधान है वो आपका किया गया है। ये तो दोस्तों आपका राष्ट्रपति शासन है। इसके अलावा दोस्तों आपका 360 अनुच्छेद है जो कि दोस्तों आपका वित्तीय आपातकाल का प्रावधान करता है। वित्तीय आपातकाल दोस्तों आपका भारत में अभी तक एक बार भी आपका नहीं लगा है। इसके अलावा दोस्तों आपका तीन सौ बावन है, ये दोस्तों आपका राष्ट्रीय आपातकाल का आपको प्रावधान करता है भारतीय संविधान का। तो आपको मालूम होगा दोस्तों भारतीय संविधान में कुल तीन सौ पैंसठ अनुच्छेद और बाईस भाग वर्णित हैं। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों दोस्तों कि निम्नलिखित में से चूना या अनभुजा चूना कहा जाता है। Which of the following is called lime of quick lime? तो सर ऑप्शन है दोस्तों आपका ferric oxide, calcium oxide, ferrous sulphate या कैल्शियम कार्बोनेट। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर दो कैल्शियम ऑक्साइड आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में दो हज़ार बाईस में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के संचालन के कितने वर्ष पूरे हुए हैं? तो दोस्तों आप देखते होंगे जितने भी आपका करंट अफेयर्स से क्वेश्चन आ रहे हैं वो एक करंट अफेयर्स से क्वेश्चन आपका प्रधानमंत्री योजनाएं से ही रिलेटेड आ रहे हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर फोर सिक्स आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री ने दो हज़ार बाईस में फसल बीमा योजना के छः साल पूरे किए हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि तमिलनाडु के वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वे कौन बने हैं? चार ऑप्शन है दोस्तों आपका Y S Jaganmohan Reddy, Pinarayi Vijayan, K Chandrashekar Rao और एम के स्टालिन। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका एम के स्टालिन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों के चंद्रशेखर राव ये दोस्तों आपका तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं। इसके अलावा दोस्तों कौन-कौन से मुख्यमंत्री अभी तक पूछे गए हैं? तो एक दोस्तों आपका पूछा गया है उत्तराखंड का मुख्यमंत्री। तो उत्तराखंड का मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? पुष्कर सिंह धामी है। इसके अलावा दोस्तों Y Jaganmohan Y S Jaganmohan Reddy आप किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं और पिनराई विजयन किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं, ये दोनों को आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एक क्वेश्चन देखिए दोस्तों पूछा गया है कि पद्म विभूषण से सम्मानित गंगूबाई हंगल उत्तर प्रदेश के डैश घराने से ताल्लुकात रखती है। ये दोस्तों आपका प्रश्न आ चुका है। तो पद्म विभूषण से जो सम्मानित आपका गंगूबाई हंगल है ये दोस्तों उत्तराखंड उत्तर प्रदेश के किराना घराने से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका किराना हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि the vice president is the ex officio president of. तो इसका राइट आंसर दोस्तों राज्यसभा हो जाएगा। आपको मालूम होगा दोस्तों जो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं वे पदन राज्यसभा के सभापति भी होते हैं। तो वर्तमान में आपके उपराष्ट्रपति कौन हैं? ये दोस्तों आपके हैं जगदीप धनखड़ वही दोस्तों आपका राज्यसभा के उपसभा सॉरी सभापति भी हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन को और चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 2022 में निम्नलिखित में से किस राज्य ने युवाओं को स्वरोजगार के लिए ऋण की पेशकश करते हुए उद्यम क्रांति योजना को शुरू किया है? तो दोस्तों उद्यम क्रांति योजना को शुरू किया दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर तीन मध्य प्रदेश की सरकार ने। तो योजनाओं से रिलेटेड दोस्तों सभी राज्यों के योजनाओं से रिलेटेड आपका एक पार्टिकुलर वीडियो बना दिया गया है, जो कि दोस्तों आप जाकर सेक्शन में देख भी सकते हैं। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन स्थल मंडल का वर्णन करता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा भूपर्पटी और ऊपरी मेंटल आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि संगीतकार हैं जो पंडित शिव कुमार शर्मा हैं या वर्मा हैं, वह निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो दोस्तों पंडित शिव कुमार वर्मा है वो शर्मा है वो दोस्तों संबंधित है आपका ऑप्शन नंबर चार संतूर से संबंधित है। पंडित शिव कुमार वर्मा आपके संतूर वादक हैं। एक क्वेश्चन है दोस्तों कि किस राज्य सरकार ने अगस्त 2022 में राज्य की महिलाओं के कल्याण के लिए अम्मा योजना और वात्सल्य योजना को शुरू किया है? तो दोस्तों अम्मा योजना और वात्सल्य योजना को शुरू किया है ऑप्शन नंबर दो सिक्किम की सरकार ने। सिक्किम के बारे में दोस्तों आपको बता दें तो ये दोस्तों आपका सबसे कम जनसंख्या वाला आपका राज्य है, जो कि आपके एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। एक क्वेश्चन है दोस्तों, एसिटिक अम्ल का संरचनात्मक सूत्र क्या होगा? तो दोस्तों एसिटिक अम्ल का जो संरचनात्मक सूत्र होगा ये दोस्तों आपका C H three C double O H इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए एक क्वेश्चन पूछा गया है कि पादप कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो दोस्तों पादप कोशिका भित्ति है वह दोस्तों आपका बनी होती है ऑप्शन नंबर एक सेलुलोज से। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न दोस्तों आपका धारा का इकाई क्या है? The unit of current is, तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर तीन एम्पियर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चालुक्य वंश का संबंध आपका किस अभिलेख से है? तो दोस्तों चालुक्य वंश का जो संबंध है वह दोस्तों आपका ऐहोल अभिलेख या ऐहोल इंस्क्रिप्शन से दोस्तों आपका संबंध है।
इसके अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि क्लोरोफॉर्म का दोस्तों आपका रासायनिक सूत्र क्या है? तो दोस्तों क्लोरोफॉर्म का रासायनिक सूत्र की बात करें तो इसका राइट आंसर दोस्तों C H C L three दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा क्लोरोफॉर्म का रासायनिक सूत्र। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ें दोस्तों तो वह है कि प्रख्यात जो असमिया लेखक हैं और साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता हैं डैश का जुलाई 2022 में निधन हो गया है। तो ये दोस्तों आपका अतुलानंद गोस्वामी जी जी थे, उनका दोस्तों आपका जुलाई 2022 में निधन हो गया है। यह आप, यह आपका असमिया लेखक और साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता भी रह चुके हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है जो कि प्रतिवर्ष कालिदास सम्मान प्रदान करता है? तो दोस्तों कालिदास सम्मान प्रदान करने वाला वो राज्य आपका कौन है? तो दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर दो मध्य प्रदेश की सरकार है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने फीफा अंडर 17 महिला विश्व cup Bharat 2022 host city logo launch किया है? तो दोस्तों फीफा अंडर 17 महिला विश्व cup Bharat 2022 host city launch करने वाला जो आपका राज्य है वह दोस्तों आपका उड़ीसा राज्य है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो नवीन पटनायक दोस्तों यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि साहित्य अकादमी के द्वारा साहित्य अकादमी के द्वारा अपनी अड़सठवीं वर्षगांठ के अवसर पर प्रकाशित पुस्तक मानसून के लेखक कौन है? तो दोस्तों मानसून के जो लेखक हैं वो आपके अभय के हैं, ठीक है, अभय के हैं। अड़सठवीं वर्षगांठ के अवसर पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया है पुस्तक मानसून के लिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि साहित्य नाटक अकादमी की स्थापना डैश में हुआ था। तो साहित्य अकादमी स्थापना वर्ष दोस्तों आपसे पूछा जाएगा तो इसका right answer option number C उन्नीस सौ तिरपन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका कि भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की मृत्यु की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करेगा? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा आपके उनचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है और पचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों तो चैनल को लाइक कीजिएगा और दोस्तों में शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी साथ साथ ऑन कर लीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों आपका इसी प्रकार के एक नए वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।